हाँ जी बेटा, क्या हाल है जी आपका? तो बेटा आज डिस्कस करने जा रहे हैं CA INTER नवंबर 21 या दिसंबर 21 कहें तो ज़्यादा बेटर है, RTP cost and management accounting का। आरटीपी डिस्कशन शुरू करने से पहले मैं एक ओवरव्यू आपको बता दूं। सर बिल्कुल ही नॉर्मल सा आरटीपी है, कोई भी खास नया क्वेश्चन इसमें आपको दिखाई नहीं देगा अगर आपने अपना पूरा कोर्स कर लिया हुआ। ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट हैं और मॉड्यूल बेस्ड क्वेश्चंस हैं जो मॉड्यूल में भी हैं ऑलरेडी, ठीक है जी। एक आध क्वेश्चन में कहीं मिसिंग फिगर वगैरह कैलकुलेट करनी है तो वहाँ आप कह सकते हैं कि ठीक है, मतलब ओवरऑल कोई ऐसा नहीं है कि बहुत, बहुत इंपॉर्टेंट कोई नया टाइप का क्वेश्चन आ गया, ऐसा कुछ नहीं है, नॉर्मल सा है। तो एक ओवरव्यू इसका ले लेते हैं, अंदाज़ा ले लेते हैं कि कैसे क्वेश्चंस हैं, जहाँ जहाँ कोई कैलकुलेशन एक्सप्लेन करने वाली है वो बात भी कर लेते हैं। आइए सर शुरू करें। पहला क्वेश्चन है जी मटेरियल कॉस्ट के regarding, following are the data available in respect of material X for the year ended, opening stock, purchases, then closing stock दिया हुआ है। आपको इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो पूछ ली है, बहुत ही आसान। अब रॉ मटेरियल आइटम के रिगार्डिंग जो इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो पूछी है तो हम नॉर्मली कहेंगे raw material consume divide by average stock. फिर number of days for which the inventory is held, ये भी पूछा हुआ, days in a year divide by ITR कर देंगे, ये आ जाएगा इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड। तो पहले इतना ही पता करते हैं ना कि जैसे मैंने कहा कि बेसिक आइडिया ही लेना, कुछ नया तो है नहीं खास। तो सबसे पहले फॉर्मूला आप देख सकते हैं इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का। उन्होंने कहा है cost of raw material consume divide by cost of raw material consume divide by average stock. तो इससे जी 16.8 की आपकी रेशियो आ गई है। अब कंजम्पशन कैसे आती है, इतने अनजान आप ना बने, opening add purchase minus closing, simple. तो उसके बेस पे नीचे एवरेज स्टॉक भी रखा गया है, एवरेज स्टॉक इन दोनों को ऐड डिवाइड बाय 2 10 lakh. Inventory holding period days in a year divide by ITR, inventory holding आ गया 21.73 डेज का। फिर शायद कुछ कमेंट या एनालिसिस करने के लिए भी यहाँ है, पढ़ते हैं। Interpretate the ratio based calculated as above. अगर इंडस्ट्री का इन्वेंट्री टर्नओवर 10 टाइम्स है, <clears throat> देखो जो ये रेशियो आई है 10 से काफी ज्यादा 16.8 है। अब जो इंडस्ट्री का 10 है तो इंडस्ट्री में इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड फिर 36.5 डेज होगा, हमारा 21.73 है। तो हम ये कह सकते हैं कि this firm is having a better turn around of inventory as compare to the industry. Inventory management ज़्यादा अच्छा है यहाँ। जाओ चेक करते हैं इंस्टीट्यूट क्या लिखता है। ऐसी चीज़ें पूरे अच्छे से पढ़ लेनी चाहिए क्योंकि कई बार थ्योरी लिखने वाले पार्ट में बच्चे थोड़े कम प्रिपेयर्ड होते हैं। Inventory ratio for the material X is 16.8, which means inventory item takes only 21.73 days या 22 days to issue from stores to production process. मतलब स्टोर को इसे बस तकरीबन 22 दिन के लिए ही होल्ड करना पड़ता है, उसके बाद ये प्रोडक्शन के लिए इशू हो जाती है। This rate is better than the industry rate, जिसमें 10 टाइम की इन्वेंट्री टर्नओवर है और डेज 36.5 है।
Inventory turnover ratio, this inventory turnover ratio मतलब जो ये बेटर वाली है, indicates better inventory management system, good demand for final product in the market. ठीक है, ऑब्वियस है अगर आपका इन्वेंट्री रॉ मटेरियल का ज़्यादा देर होल्ड नहीं हो रहा है, वो तभी होल्ड नहीं हो रहा है क्योंकि प्रोडक्शन की जरूरत पड़ रही है। प्रोडक्शन कोई ऐसे इंडिपेंडेंट फंक्शन तो है नहीं, सेल के साथ लिंक्ड है। इसका मतलब आपकी अच्छी खासी सेल डिमांड है प्रोडक्ट की और उसको प्रोड्यूस करने के लिए रॉ मटेरियल जल्दी जल्दी यूज होता है। तो पहले वाला क्वेश्चन तो डन है सर, कुछ भी नहीं था, इतना बेसिक सा पेपर में डाल दो बहुत अच्छा लगेगा। अगला सवाल एम्प्लॉय कॉस्ट के चैप्टर से है, लेबर कॉस्ट के चैप्टर से है और देखा हुआ सवाल है, असाइनमेंट में भी है, मॉड्यूल में भी है। वैल्यूज चाहे बदल दी हो वो हो सकता है। Textile limited pay the following over time premium for its labour beside normal wage rate of 100 per hour. Normal wage rate यहाँ सौ रुपये पर आवर है। ओवर टाइम प्रीमियम ऐसे है, before and after normal working hours 80% of basic wage rate, तो 80% ऑफ 100 हो गया 80, और संडे एंड हॉलीडे पे 150%, तो भैया ये हो गया 150। ठीक है बात। तो ये प्रीमियम्स हैं, मतलब कहने का मतलब एक नॉर्मल रेट है 100, तो अगर बंदा ओवर टाइम करता है before and after normal working hours, इसका भी मतलब समझ लें। Suppose normal working hour is nine to five, आपको कुछ दिन कहा जाता है भाई 7 बजे आ जाओ सुबह, या शाम को कहा जाता है 5 बजे घर ना जाओ, 8 बजे तक काम करो, 3 घंटे और लगा लिया करो। Before and after normal working hours, this will become, this will become the over time. मतलब कि अगर आपको सुबह पहले बुलाया है या शाम को देर तक रोका, वो ओवर टाइम होगा। फिर उसमें आपको 100 रुपये नहीं मिलेंगे, उसमें आपको प्रीमियम मिलेगा, 80% प्रीमियम है। मतलब कि इस वाली वर्किंग के लिए 100 रुपये तो मिलने ही मिलने हैं और 80% और मिलना है, तो कितने मिलने वाले हैं, 180 रुपये। फिर संडे है जैसे, या और कोई हॉलिडे है जो पता है कि भाई ये छुट्टी वाला दिन है और उस दिन आपको कहा जाता है काम करो, तो भैया आपको प्रीमियम मिलना है 150%, तो 100 प्लस 150, it will be 250। बिल्कुल ठीक है। अब during the year 1920 following hours were work, normal hours कितने थे, बिफोर एंड आफ्टर कितने थे, संडे हॉलीडे कितने थे, टोटल आवर्स हैं 375,000। ड्यूरिंग द ईयर 2021, मतलब upcoming year, following hours were been worked on job spinning. One of the job का डाटा दिया हुआ है <clears throat> कि उसमें कितने आवर्स वर्क हुए। ये सारी वैरायटी होएगी इसमें, नॉर्मल आवर्स मेजोरिटी, फिर बिफोर एंड आफ्टर नॉर्मल वाले four, four hundred, Sunday and holiday वाले 100।
तो अब आपको सवाल तीन सिचुएशन दे देगा और कहेगा भाई इसकी कॉस्टिंग करो, लेबर कॉस्ट का बताओ, ओवरहेड का बताओ क्या होगा। You are required to calculate the labour cost chargeable to job spinning and overhead in each of the following instances. First, where overtime is worked regularly throughout the year as a policy due to the worker shortage. मतलब जहां एक ये आम मजबूरी टाइप बन गया हमारा <clears throat> कि भाई ये तो होना ही है, लेबर कम है तो हम ओवर टाइम तो कराएंगे ही कराएंगे, क्योंकि कई बार प्रोडक्ट की डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है, प्रोडक्ट अपने लाइफ साइकिल की ग्रोथ स्टेज पे होता है, सही स्किल में लेबर अवेलेबल नहीं होती है, थोड़े ही बंदे होते हैं अवेलेबल, तो उन्हीं को ही कहा जाता है कि बेटा और टाइम लगा लो, तुम्हारे भी और पैसे बन जाएंगे, हमारा भी ऑर्डर पूरा हो जाएगा। मतलब एक रेगुलर फीचर बन गया पहले पार्ट में। तो यहाँ कैसे करते थे सर, यहाँ एवरेज इन्फ्लेटेड रेट निकालते थे, बात करेंगे उसकी अभी। दूसरा, जहाँ ओवर टाइम वर्क होता है irregularly to meet the requirement of production, मतलब जहाँ कभी कभार, मतलब इरेगुलरली मतलब कि रेगुलरिटी नहीं है, कभी कभी जैसे कोई लेट हो गए हम किसी काम को पूरा करने में, डेडलाइन आ गई है, प्रोडक्शन की रिक्वायरमेंट है कि भाई ये करना है, तो ओवर टाइम कर दिया। Where overtime is worked at the request of the customer to expedite the job. ये क्या था, क्लास में थे बड़े अच्छे कहानियों वाले एग्जाम्पल भी थे, यहाँ इतनी लंबी चर्चा नहीं करूंगा, बट फिर भी थोड़ा याद करा दूं कि जैसे एक कस्टमर आता है, वो अपना ऑर्डर लिखवाता है कि इतने यूनिट्स उसे प्रोडक्ट के चाहिए, तो उसके बाद नेचुरल वो पूछता है कब तक हो जाएगा। हम उसे कहते हैं जी आपके ऑर्डर से पहले 20 ऑर्डर और है, तो आपको ये जो लॉट है वो 1 मंथ में मिलेगा। वो कहता है नहीं भाई नहीं यार, हमने तो आपसे ये चीज़ लेके इसे रॉ मटेरियल की तरह यूज़ करना है, इससे एक एंड प्रोडक्ट बना के आगे एक्सपोर्ट करना है जर्मनी को, तो हमारी तो डेडलाइन निकल जाएगी, हम फंस जाएंगे। फिर हम कहते हैं सर हमने आपसे ये थोड़ा ना कहा था कि आप एक्सपोर्ट ऑर्डर लेके फिर हमारे पास आओ, अब इतने लोग और भी तो हैं जिन्होंने आपसे पहले ऑर्डर दिया। कस्टमर कहता है कि भाई देखो आप मेरा ये ऑर्डर <clears throat> जल्दी एग्जीक्यूट करवा दो, बनवा दो ये चीज़ें, इसके लिए अगर कुछ ओवर टाइम करना पड़ता है उसके एक्स्ट्रा चार्जेस मैं देने के लिए तैयार हूँ। मतलब he want to, we want us to expedite the job, कि जल्दी करो। एज ए मैं ओवर टाइम कस्टमर की रिक्वेस्ट पे हुआ है और प्रीमियम रेट भी चार्ज किया गया होगा, क्योंकि जब कस्टमर कहता है जल्दी चाहिए, एक नॉर्मल डिलीवरी होनी है 30 days, but he want delivery in 10 days, obvious है charges will be higher. Higher revenue customer से आया होगा और हायर लेबर कॉस्ट हमने इनकर की जल्दी बनाने में, तो जितना भी प्रीमियम पे होता है वो इस जॉब की, इस कस्टमर ऑर्डर की लेबर कॉस्ट ही माना जाता है। बस इन तीनों को आपने देखना है। बाकी इस टाइम का क्वेश्चन ना पेपर में आने के लिए काफी देर से पेंडिंग ही चल रहा है, तो मैं ये नहीं कहना चाहता कि ये बहुत आसान आरटीपी है। अगर आपने सिलेबस अच्छी तरह कर रखा है तो आसान है। अगर आपने लेबर कॉस्ट का चैप्टर रोन हाल से तक ही किया था तो आपको तो ये क्वेश्चन भी औखा लग जाएगा। तो पहले तो उसने तीनों तरह के रेट जैसे हमने बना लिए थे ये रखे।
अब ये एवरेज इन्फ्लेटेड रेट क्या होता है सर? सर ये मैं अनसॉल्व में ज़्यादा बेटर समझा दूंगा। सर देखो, ये वाले आवर्स जो हैं ये पे हुए होंगे नॉर्मल रेट पे, जो कि हंड्रेड रुपी है, बिल्कुल ठीक है। और जो बिफोर एंड आफ्टर वाले हैं ये पे होंगे वन एट्टी पे, और जो संडे और हॉलीडे वाले हैं ये कितने पे पे हुए होंगे, टू फिफ्टी पे। तो अगर आपके यहाँ एक नॉर्मल फीचर है, रेगुलरली आपके रोज ही ओवर टाइम होता ही होता है, आप फीलिंग समझे थोड़ा सा एवरेज इन्फ्लेटेड रेट क्यों आता है, उधर कारण बता रहा हूँ। हमारे यहाँ ओवर टाइम होना ही है, मतलब हमारी फैक्ट्री का वैसे टाइम नौ से पाँच है, पर कुछ वर्कर्स को सुबह सात बजे बुला लिया जाता है और कुछ वर्कर्स को शाम के आठ बजे तक भी रोका जाता है, और कुछ ऐसे भी हैं जिन्हें कहा जाता है संडे भी लगा लो चार पैसे बन जाएंगे। मतलब हमारे यहाँ एक प्रथा है कि ओवर टाइम तो होना ही होना है। एज में बेटा अब जब आप कॉस्टिंग करेंगे, अपने जो यूनिट्स हैं उनकी कॉस्टिंग करेंगे या जॉब्स आपने एग्जीक्यूट की हैं उनकी कॉस्टिंग करेंगे, तो मैं एक सवाल पहले आपके सामने रखना चाहता हूँ। अब एक जो यूनिट है या जॉब है वो नॉर्मल टाइम में बन गई, तो उसमें तो आप लगा दोगे सौ रुपये। अब जो कोई बिफोर एंड आफ्टर वाले में बन गई उसका एक सौ अस्सी, जो संडे वाले ओवर टाइम में बन गई वो ढाई सौ। ये काफ़ी गलत नहीं है कि आपको सेम ही प्रोडक्ट की अलग-अलग कॉस्ट दिखनी शुरू हो जानी है। मार्जिन भी अगर आप उसमें यूनिट वाइज निकाल लेंगे तो अलग-अलग आने लग जाएगा। ये गलत है कि इसमें प्रोडक्ट का कोई कसूर नहीं है, ओवर टाइम तो हो ही रहा है। अब किसी की ओवर टाइम वाले आवर्स में बारी आ जाती है, किसी की नॉर्मल में आ जाती है। तो instead of targeting that particular product जो ओवर टाइम में बना, आप सबके लिए ही रेट बढ़ा दो, एक एवरेज पे चार्ज करो। को किसी के लिए भी सौ रुपए रेट नहीं है भाई, किसी के लिए भी एक सौ अस्सी नहीं है, किसी के लिए भी ढाई सौ नहीं है, क्योंकि ये तो अब ओरिजिनली हमने नाइन टू फाइव काम करना था, पर काम सुबह सात बजे शुरू हो रहा है और शाम के आठ बजे तक चल रहा है। तो जो यहाँ बनेंगे वो नॉर्मल पे वैल्यू होंगे तो गलत होगा। एक एवरेज चाहिए, तो इन्होंने एवरेज इन्फ्लेटेड रेट निकाला है। वो कैसे निकाला कि जो भी ये टाइम पे हुआ, पहले तो यदि कॉस्टिंग की गई, ये देखिए पिछले साल से आइडिया ले लिया ना कि भाई हमारा एवरेज रेट क्या आएगा। ये देखो प्रीवियस ईयर का नॉर्मल टाइम का पेमेंट ये है, बिफोर एंड आफ्टर वाला इतना है। बचिए ध्यान से, कई लोग सिर्फ यहाँ प्रीमियम ही लिख देते हैं। तो ये शो करता है कि पिछले साल तीन लाख पचहत्तर हजार घंटे की पेमेंट हुई, जिसका बिल बना चार करोड़ पैंतालीस लाख पचास हजार। अगर वहां एवरेज की जाए तो रेट एक सौ अठारह पॉइंट अस्सी आ रहा। वैसे रेट ये ये थे तीन, तो ऑब्वियस है एवरेज पे नॉर्मल रेट भी थोड़ा इन्फ्लेट हो गया। But now there is no need to distinguish the hours कि कौन से आवर्स जॉब में लगे, जस्ट टोटल आवर्स पता करें और इस रेट पे वैल्यू कर दें। पर ऐसा बेटा सिर्फ तब कर सकते हो अगर ओवर टाइम आपके यहाँ रेगुलर फीचर बन गया हो, where overtime is worked regularly due to the worker shortage बहुत अच्छे से इस रीजनिंग को पढ़ें जो पहली बार कर रहे हैं ऐसा question. The overtime premium is treated as a part of employee cost and the job is charged at inflated wage rate. कहता है ऐसे में जो ओवर टाइम हमने पे किया वो पार्ट ऑफ एम्प्लॉय कॉस्ट ही माना जाता है और हर जॉब को इन्फ्लेटेड वेज रेट पे चार्ज किया जाता है। अब जो स्पिनिंग जो जॉब है इसका मैं आपको टोटल आवर्स बता दूं, इसमें वैरायटी ऑफ आवर्स हैं, तीनों कैटेगरी के आवर्स हैं, बट हमारे लिए सारे टोटल आवर्स एक बराबर हैं। हम 4500 को एवरेज रेट पे चार्ज कर देंगे और कितनी लेबर कॉस्ट आ जाएगी इस जॉब की, 5,34,600। ऐसा कब करना है sir? Where it is a regular feature, मतलब जहाँ ओवर टाइम करना एक मजबूरी बन चुका हो जिससे बचा नहीं जा सकता। फिर बेटा किसी जॉब को अंडर वैल्यू, किसी जॉब को ओवर वैल्यू ना करें, क्योंकि जब आप स्पेसिफिक रेट्स पे चार्ज करेंगे तो जो नॉर्मल टाइम में हुई है उनकी लेबर कॉस्ट कम लगा करेगी और जिसमें ओवर टाइम प्रेजेंट है उनकी लेबर कॉस्ट ज़्यादा लगेगी, जो बहुत ही बायस्ड कैलकुलेशन हो जाएगी। तो फेयर कैलकुलेशन करने के लिए आईजी सिचुएशन में क्या किया जाएगा, एवरेज रेट जो आपके सामने है। सर <clears throat> दूसरा सिचुएशन था where overtime is worked irregularly to meet the requirement of production. Sir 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 ये बहुत कॉमन है हमारे कल्चर में। <laughs> मतलब कि हम लोग क्या करते हैं, जब ऑफिसेज में भी हम देखते हैं कि जब डेडलाइन दूर है तब हम रिलैक्स बैठते हैं, और कोई नहीं भर लेंगे यार, हो जाएगा यार। आजकल तो हमारी वेबसाइट ही नहीं चल रही, वो अलग बात हो गई है, ठीक है जी। तो आईटीआर की पता ही है आपको पोर्टल का कितना पंगा है आजकल। फिर जब वो डेडलाइन पास आती है कि भाई ये तो यार बहुत थोड़े दिन रह गए, क्लाइंट को पेनल्टी लग जानी है, उसने तो पेपर कब के सबमिट किए थे, फिर हम काम खींच देते हैं। आर्टिकल को कहते हैं बेटा अब सुबह 9 बजे नहीं, आप सुबह 6 बजे ही आ जाओ, और शाम का घर वालों को बोल दो जो मैं आ गया 11 बजे तक ठीक है, नहीं तो उधर ही सो जाऊंगा। ये 6-7 दिन मुश्किल है बेटा, बट हम निकाल देंगे, कर देंगे ये सब। तो ये वो वाली सिचुएशन है, ओवर टाइम वर्कड इरेगुलरली। या आप आर्टिकलशिप में जब जाओगे या अगर आप डायरेक्ट एंट्री वाले हो तो भाई ये अच्छे समझ सकते हो ये क्या है, to meet the requirement of production. वैसे तो सर देखो ये गलती तो अपनी हो, क्योंकि जब आपको कोई काम मिलता है और आप एक डेडलाइन देखते हैं, वो डेडलाइन देख के हाँ कर दें या हाँ हो जाएगा, तो उसको शेड्यूल प्रॉपरली करें तो वो काम खत्म होगा। सर प्रोडक्शन का एकदम से लोड पड़ गया है जी, ऑर्डर लेना पड़ गया है जी, ऐसी सिचुएशन भी हो सकती है। ऐसे में थ्योरी क्या कहती है कि क्या करना है फिर, कहता है जॉब को तो बेसिक वेज रेट पे ही चार्ज करेंगे, basic wage rate is charge to the job, मतलब जॉब के तो हर जो आवर्स है ना उनको 100 पे ही वैल्यू करेंगे, और जो भी एक्स्ट्रा वगैरह है ये फैक्ट्री ओवरहेड में चला जाएगा। अब कई किताबों में इसमें यह भी लिखा हुआ है कि ये ओवर टाइम प्रीमियम जड़ा है it can be transfer to P and L, ऐसा भी लिखा, बट इंस्टीट्यूट नॉर्मली यही करता है, तो ये आपके सामने है। अब आप समझ लो, फिर से जॉब की तरफ चलते हैं।
अब सिचुएशन नंबर टू ये कह रही है कि भाई ये जॉब है ना स्पिनिंग, इस पे जो ओवर टाइम हुआ है it is to meet the requirement of production. Now in situation number two overtime is not the regular feature, समझ रहे हो ना? तो वैसे तो ये सौ रुपए वाले आवर्स थे, ये बेटा एक सौ अस्सी वाले थे, और ये कितने वाले थे, ढाई सौ। हमने ऐसा कुछ नहीं करना, हमने पूरे फोर्टी फाइव हंड्रेड आवर्स को सौ रुपए पे ही चार्ज करना। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे अच्छे से फोर्टी फाइव हंड्रेड इंटू सौ, साढ़े चार लाख। अब जो भी एक्स्ट्रा है, दिया तो पैसा एक्स्ट्रा है ना, that extra will be treated as factory overhead, whereas कई जगह पे थ्योरी ये भी कहती है कि it can be transfer to P and L. अब ये देखो, ये एक्स्ट्रा वाला भी यहाँ से समझते हैं, इसमें सौ रुपया तो आपने जॉब को चार्ज किया, अस्सी रुपये एक्स्ट्रा, तो चार सौ इंटू अस्सी ये वाली चीज़। इसमें देखो ढाई सौ रुपये पे किए, सौ रुपये तो जॉब को चार्ज किए, डेढ़ सौ रुपये एक्स्ट्रा सर वो आपका प्रीमियम में, ओवरहेड में, ओवर टाइम प्रीमियम। तो ये, ये वाला पार्ट अच्छी तरह से आपको समझ में होना चाहिए। अगला पार्ट सबसे आसान है, उसमें जो बच्चा शुरू से सोच रहा होता है ना वो हो जाता है। कहता है ओवर टाइम अगर कस्टमर कहता है करो तो ओवर टाइम प्रीमियम भी कॉस्ट ऑफ द जॉब ही बन जाएगा, कॉस्ट ऑफ द जॉब ही बन जाएगा। अब इन लोगों ने कैसे दिखाया वो थोड़ा ये आप देख लें। इन्होंने ऐसे दिखाया कि बेसिक लेबर इतनी, फिर ये, ये सब कॉस्ट ऑफ द जॉब में गया। कई नालायक पार्टी इसमें कंफ्यूज होती है, कहते हैं सर पहले भी ऐसे ही दिखाया। सर उसमें, उसमें फैक्ट्री ओवरहेड के पूल में गया था। इसको ना थोड़ा बच्चे वाले स्टाइल में अगर करते तो ऐसे होता, बच्चे ऐसे खुश होते कि चार हजार घंटे इंटू सौ, फिर ये चार सौ घंटे एक सौ अस्सी और वो सौ घंटे ढाई सौ पे, बच्चों को ऐसे पसंद होता। तो ये बना लेते हैं, ये होता है चार लाख, ये हो जाता है जी सेवेंटी टू थाउजेंड, और सर ये वाला जो आप लास्ट वाला कह रहे हैं वो पच्चीस हजार होता। Now this total is the cost of the job, मतलब this total payment of four ninety seven thousand will be treated as labour cost of this very job, because customer ने रिक्वेस्ट किया था कि भैया मेरे को ये जल्दी करके दो। तो जब कस्टमर रिक्वेस्ट करता है जल्दी दो तो हम उससे पैसे भी प्रीमियम लेते हैं। हम कहते हैं जी लाइन में आएँगे तो ये ऑर्डर आपका पंद्रह लाख में होना था, क्योंकि और सब भी है ना, सिर्फ लेबर ही थोड़ा ना लगती है। पर अब अगर आपको दस दिन में चाहिए तो हमें तो इसमें ओवर टाइम देना पड़ रहा है, तो रेट होगा सतारह लाख रुपए। तो बिल्कुल वही है, इंक्रीमेंटल रेवेन्यू भी आ रहा है कस्टमर से, इंक्रीमेंटल कॉस्ट भी इनकर हो रही है। तो जब इस जॉब की प्रॉफिटेबिलिटी निकालनी है तो इस जॉब की लेबर कॉस्ट के अंदर ये ओवर टाइम प्रीमियम दिखाई देगा, और वो लेबर कॉस्ट बेसिक रेट पे नहीं आएगी, पूरी एक्चुअल आएगी फोर नाइनटी सेवन। ये है बात।
बाकी मैं ये कुछ नहीं कह सकता कि ये कोई नया या पहली बार मैं तुम्हें करवा रहा हूँ, ये सब आपने क्लास में कर रखा बेटा जी। और अगला जड़ा क्वेश्चन है वो भी सेम कैटेगरी में ही जाता है। बहुत ही बेसिक सा ओवरहेड का सवाल डाल दिया है, बट फिर भी ओवरहेड है, बड़ा नाम है, तो एक बार गो थ्रू होना तो बनेगा। PL Limited has three production department P1, P2, P3, two service department S1 and S2. Following data are extracted from the records of company for month of October 2020. सारे खर्चे रेंट, जनरल लाइट, इनडायरेक्ट, ये सारे पुराने बेस ही हैं। Then we are given the direct wages, HP of the machine use दिया हुआ है, कॉस्ट ऑफ मशीनरी भी दे रखा है, प्रोडक्शन आवर वर्कड हैं, सर्विस डिपार्टमेंट को कैसे बांटना है देखने में ही रेसिप्रोकल लग रहा है। कहता आप ओवरहेड अब्जॉर्प्शन रेट निकाल लो। इस टाइप के क्वेश्चन हर जगह अवेलेबल होते हैं। एक बार गो थ्रू हो जाते हैं कि किसी खर्चे को बांटते वक्त इंस्टीट्यूट ने कुछ और तो नहीं कर दिया। Sir primary distribution summary start हुई है। वेजेस आपको पता है डायरेक्ट वेजेस और डायरेक्ट मटेरियल ये प्राइम कॉस्ट होते हैं, तो जॉब्स के लिए ये प्राइम कॉस्ट होते हैं। अब जब प्रोडक्शन डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो यहाँ पे इनको एंट्री नहीं मिलेगी, बट सर्विस में इन्हें एंट्री मिलती थी। ध्यान दें, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट में जो भी प्रोडक्ट या जॉब्स एग्जीक्यूट हुई उनमें लगा हुआ डायरेक्ट मटेरियल और direct wage is the prime cost, तो उन्हें मैं ओवरहेड की समरी में नहीं लिखता। बट जो सर्विस डिपार्टमेंट में मटेरियल या लेबर यूज होता है in course of providing the service, तो it will be treated as overhead. कि सर्विस डिपार्टमेंट ने डायरेक्टली कोई प्रोडक्ट नहीं बनाया, अब इन्होंने तो प्रोडक्ट बनाया ना, तो प्राइम कॉस्ट में संभाल लेंगे। अगर ये खर्चा यहाँ ना लिखा तो ये कभी रिकवर नहीं हो पाएगा। तो ऐसा हमारा ओवरहेड का बहुत पुराना भी लेक्चर अपलोडेड है, अगर आप चैनल पे देखें उसमें डिटेल में जाके पहले दो तीन लेक्चर देख के भी आप ओवरहेड पे अपना अच्छा बेस तैयार कर सकते हैं। रेंट एंड टैक्सेस ठीक है जी, फ्लोर एरिया, लाइटिंग में लाइट पॉइंट, इसका भी बेस सही है। पावर में लिखा है जी HP of the machine used, इस पे हम बात करेंगे थोड़ी सी, क्योंकि पावर पे ना बच्चा थोड़ा या कई बार अनकंफर्टेबल ही रहता है। सर ये हॉर्स पावर दे रखी है और नीचे अगर हम देखें तो आवर्स वर्क तीन ही डिपार्टमेंट में है। अभी कई बार हम वेटेड रेशियो भी बनाते हैं एच पी आवर्स की, तो अगर आप वो स्ट्रेटेजी चलते हैं तो फिर एस वन में तो पावर आती ही ना, क्योंकि ये यहाँ ज़ीरो है आवर्स वर्कड। तो बेटर यही है कि आवर्स वर्कड दिया नहीं हुआ प्रॉपरली हर जगह, तो H P will be the better base, वही उन्होंने यूज़ किया। डेप्रिसिएशन में वैल्यू मशीनरी, इंश्योरेंस में वैल्यू मशीनरी, बिल्कुल ही बेकार सम है, मतलब कि लेवल बहुत ही नीचे है। Then उसके बाद सेकेंडरी बना दिया जी इक्वेशन मेथड से, फिर रेट पर आर निकाल दिए ओवरहेड्स के, कि जब पहले सेकेंडरी तक ओवरहेड आ जाएंगे देन डिवाइड बाय आवर्स करके रेट पर आर आ गया। फिर जी प्रोडक्ट जो एक्स बना है ये इसके बारे में सेकंड पार्ट में लिखा हुआ है, यहाँ मैं पढ़ भी लें। Determine the total cost of product X which is Processed for manufacture in department P1, P2, P3 for 5R, 3R, 4R. Material और लेबर कॉस्ट इतनी है उसकी। तो आप अच्छे से देख सकते हैं कि यहाँ जो मटेरियल कॉस्ट है और लेबर कॉस्ट है वो दिखाई दे रही है। तो जितने जितने घंटे लगे हैं उतने घंटे के ओवरहेड्स इसमें डाल दिए गए। तो मेरा नहीं ख्याल कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात है। अगला चैप्टर सर एबीसी का है यहाँ पे, और ये भी किया हुआ सवाल है। ये मैंने आपको असाइनमेंट में भी कराया और आपके स्टडी मैट के थ्रू भी कराया, बॉटल्स वाला। <clears throat> CA Final का सवाल है ओरिजिनली, क्योंकि एबीसी का जो चैप्टर है वो सारा वहीं से ही तैयार किया गया। गो थ्रू करवा देते हैं ताकि आपको ये ना लगे कि सर इसमें ये कैसे होगा। Family store wants the information about profitability of individual product line, soft drink, fresh produce and package food. Family store provides the following data for 2021. Revenue दिए हुए हैं, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दिए हुए हैं, कॉस्ट ऑफ बॉटल रिटर्न दिया हुआ सॉफ्ट ड्रिंक में, फ्रेश प्रोड्यूस और पैकेज प्रोड्यूस में जीरो जीरो है। Number of purchase order placed, number of delivery received, shelf stocking time और आइटम सोल्ड दे रखे हैं। ठीक है भाई, ये सारी चीज़ें आपके सामने हैं। अब हर एक जो एक्टिविटी है ਉਹਦੀ डिस्क्रिप्शन, मतलब कि उसमें क्या होता है, ਉਹਦਾ क्या खर्चा, उसे कैसे बांटना, ये तक क्वेश्चन ने बता रखा। जैसे बॉटल रिटर्न है, रिटर्निंग ऑफ एम्प्टी बॉटल, इसमें ये चीज़ है, साठ हज़ार रुपये का खर्चा। Direct tracing to the soft drinks, तो ये सॉफ्ट ड्रिंक्स में से ही लेस होगा ये खर्चा। ऑर्डरिंग, प्लेसिंग ऑफ ऑर्डर्स, इतना खर्चा वन वन फाइव सिक्स जीरो आपके जी परचेज ऑर्डर में, ये हो गए जी आपके कॉस्ट ड्राइवर। अब आप इसको इससे डिवाइड करके कॉस्ट पर ऑर्डर निकाल लेंगे, फिर प्रोडक्ट्स में मल्टीप्लाई करके डालते जाएँगे। तो ऐसे ये सारा दे रखा। पहला पार्ट कहेगा कि भाई अब family store currently allocates the support cost, मतलब सारे खर्चे, ऑल अदर खर्चा अदर देन दी सीओजीएस, सीओजीएस के अलावा जो भी खर्चे उनको एलोकेट करते हैं प्रोडक्ट लाइंस में on the basis of COGS of each product line. Calculate the operating income and operating income percentage as a revenue of each product line. कहता है ये जो भी खर्चे हैं सीओजीएस के अलावा, सीओजीएस के अलावा आप खर्चे देख लें बेटा, काफ़ी हैं आपके पास। जैसे कि आपको पता है कि एक बॉटल रिटर्न का भी खर्चा है, और उसके अलावा ये ऑर्डरिंग ऑर्डरिंग ये सब ये नीचे तक, इन सबको बहुत ही अच्छे से पढ़ लें। एलोकेट किया जाता है on the basis of COGS. ऐसे में बच्चे एक गलती कर देते हैं, कहते सर बॉटल रिटर्न वाला तो सीधा सॉफ्ट ड्रिंक में ही जाएगा ना। नो, उसने स्ट्रिक्टली कहा है कि जो भी खर्चे अदर देन सीओजीएस हैं उन्हें क्लब कर लो पहले and allocate them in the ratio of क्या भी सीओजीएस। यहाँ कोई एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग नहीं चल रही है, ट्रेडिशनल चल रहा है बेटा पहले पार्ट में। इसलिए जिन बच्चों ने ये चीज़ नहीं कर रखी उनके लिए हम एक बार ये चीज़ दिखा भी देंगे कि भाई देख ले ऐसी हो रही है। ये देखो बॉटल रिटर्न सबसे ऊपर दिखेगा आपको, सारे खर्चे मिला के 45 लाख के खर्चे बने। ये खर्चे यहाँ से बने जी, ये सारे आपने जोड़ने यहाँ से लेके एंड तक, तो ये 45 लाख के खर्चे इन्होंने दिखाए। अब जी आ, आपका जो टोटल सीओजीएस है वो डेढ़ करोड़ है, सीओजीएस इज डेढ़ करोड़, यहाँ हम देख सकते हैं। ये सारा ऐड करके 30, 75, 45, डेढ़ करोड़ का सीओजीएस है। तो ये 45 लाख डेढ़ करोड़ पे इन्होंने एक परसेंटेज निकाल ली। बाकी आपकी इच्छा, आप 45 लाख को in the ratio of COGS वैसे बांटना चाहते हैं वैसे बांट लें। मैं लिख देता हूँ आपकी कंफर्ट के लिए। पहले वाले का सीओजीएस 30 लाख है, अगले का 75, फिर 45, 30, 75, 45, ऐसे भी हो जाएगा डिवाइड। तो परसेंटेज निकाल लिए, कोई बात नहीं। आगे जी एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग की तैयारी भी साथ ही चल रही है, ड्राइवर रेट भी आ गए, सब हो रहा है। हम पहला पार्ट देखें, एक्टिविटी बेस्ड कॉस्टिंग फिर देख लेंगे। सर देखिए ये आपका रेवेन्यू है, ये सीओजीएस है। अब जो 45 लाख के सपोर्ट खर्चे ये वाले, या तो हम इस रेशो में बांट लें या यदि परसेंटेज सीओजीएस पे देख लें। अब परसेंटेज सीओजीएस पे लगा दी गई है, ये आप देख सकते हैं। टोटल खर्चा इतना इतना बन गया। अब अगर आप देखें ध्यान से तो रेवेन्यू माइनस टोटल कॉस्ट करके आपकी ऑपरेटिंग इनकम आती जा रही है। अब ऑपरेटिंग इनकम की अगर परसेंटेज ऑफ रेवेन्यू देखना है वो भी यहाँ आप देख सकते हो, टोटल में भी निकाल दिया गया। इसमें एक ही गलती पॉसिबल है बेटा, जो आपने दिमाग ज़्यादा लगा दिया कि कहीं आपने क्वेश्चन को ओवरराइड करने की कोशिश की। क्वेश्चन is saying कि जो भी खर्चे सीओजीएस के अलावा हैं उनको सीओजीएस की रेशो में ही बांटा जाएगा। अब उसमें एक खर्चा आता है बॉटल रिटर्निंग एक्टिविटी, इसमें बच्चा हो जाता है इमोशनल, कहता है सर ये तो डायरेक्टली ट्रेसेबल है, इसको भी बाकियों में क्या बांट रहे हो। सर ये एबीसी में डायरेक्टली ट्रेसेबल वर्ड यूज करना अभी ट्रेडिशनल कॉस्टिंग में तो कंबाइंड ओवरहेड ही ट्रीट किया गया है। <clears throat> अब आ गया वो एबीसी पे। If the family store allocate the support cost all other than the cost of goods sold to the product line using activity based costing. कहता फिर बताओ बेटा क्या होगा। बस सर अब आप देखो सारा का सारा जो एबीसी का इफेक्ट है वो आना शुरू होगा। तो इसके लिए इन्होंने ये जो ड्राइवर रेट यहाँ निकाले हुए हैं ये बढ़िया है। जैसे इन्होंने बताया कि सात लाख अस्सी हज़ार रुपये का खर्चा ऑर्डरिंग का है, नंबर ऑफ ऑर्डर इतने हैं तो कॉस्ट पर ऑर्डर निकाल ली, डिलीवरी का खर्चा इतना है, नंबर ऑफ डिलीवरी इतनी है, पर डिलीवरी कॉस्ट निकाल ली, शेल्फ स्टॉकिंग, ये सब कुछ इन्होंने कर लिया। अब इधर बेस पे आप लोग देख सकते हैं ये जब ऑपरेटिंग इनकम निकालेगा, यहाँ आ गया रेवेन्यू, यहाँ आ गया सीओजीएस, बॉटल रिटर्न सिर्फ सॉफ्ट ड्रिंक के नीचे गया। ऑर्डरिंग कॉस्ट को आपने पर ऑर्डर निकाल लिया और मल्टीप्लाई करके यहाँ से थोड़ा डाटा देख लेते हैं ना, अच्छा हो जाएगा। ये देखो ये रेजी ऑर्डर 360, 840, 360, और हमारी जो ऑर्डरिंग कॉस्ट पर ऑर्डर आई हुई है वो आप ऊपर पढ़ सकते हैं सर, पाँच सौ रुपये पर ऑर्डर आई है, तो पाँच सौ इंटू तीन सौ साठ ये डल गया, आठ सौ चालीस इंटू पाँच सौ ये डल गया। इस तरीके से ये सारी चीज़ें हो रही हैं। अब सर इतनी इतनी ऑपरेटिंग इनकम आपकी आ जाती है, यदि परसेंटेज भी आ जाती है, तो ठीक है, स्टडी मटेरियल का ही सब में कोई ज़्यादा एक्स्ट्रा बात नहीं है। और आगे बढ़ते हैं, कॉस्ट शीट वाला क्वेश्चन भी कॉस्ट शीट के स्टडी मैट में अब डल चुका हुआ है। ये वही क्वेश्चन है जी जो मई 2020 के भी शायद आरटीपी में आया था, और ये बहुत ही लेंथी होता है, सारा फॉर्मेट इसमें यूज हो जाता होता है आपका। <laughs> तो काफ़ी बार मेरे हिसाब से आरटीपीज में ही मैंने इसे काफ़ी बार डिस्कस करा दिया है। चलो एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं, फिर भी शायद कोई नया पॉइंट हमें मिल ही जाए। कहता है जी Impact Limited provides the following detail of expenditure for the year ended इकतीस मार्च। रॉ मटेरियल परचेज, बिल्कुल ठीक बात है सर, देखिए मेहनत का फायदा ही होता है, एक पॉइंट नया मिल ही गया। आगे इसमें लिख के आता होता है GST paid on purchase of raw material, हम उधर क्रेडिट ले लेते हैं नोट देके। आज लिख के आ गया GST paid under composition scheme, GST paid under composition scheme, तो ये आपको ध्यान रखना होगा कि कॉम्पोजिशन डीलर दिखाया गया। अब ये इसको खर्चा मानेंगे या आप इसका क्रेडिट लेंगे, इस पे बात हमारी होगी होगी। Then there is a freight inward, trade discount received, wages paid to factory workers. मैं तो बेसिकली यही देख रहा हूँ कि कोई नया जो पॉइंट हो, क्योंकि बाकी तो सारे आपके उसमें भी हैं। Job charges to job worker, ठीक है, ये भी है मॉड्यूल में। देन रिपेयर मेंटेनेंस में व्हीकल यूज बाय डायरेक्टर, इस तरह का पॉइंट भी है हमारे पास। तो expenses on quality, R and D, ये इकलौता ही क्वेश्चन है जिसमें मिलते होते हैं। फिर फंक्शनल मैनेजर्स, फिर यहाँ आपकी पैकिंग कॉस्ट है प्राइमरी वाली भी और ये वाली भी, और इंटरेस्ट का खर्चा और finance charges for the use of non equity, जिसको इंस्टीट्यूट कहता है इंक्लूड करो। Payment for maintenance of website for online sale, तो अगर ऐसा पॉइंट ना भी सुना हो तो भी हम संभाल सकते हैं। ऑनलाइन सेल्स करने के लिए ई कॉमर्स वेबसाइट बनाई होगी, उदा मेंटेनेंस है, तो ये सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन में काम आएगा जी।
देन जी अब मेनली हम देखेंगे कि इंस्टीट्यूट क्या क्या करता है, जेड़े हमें थोड़े से पॉइंट लगे हैं नए उनके। देखो, अ, यहाँ पे इन्होंने GST paid under composition scheme ये चीज़ खर्चे में ऐड की है। पहले हम लोग हमेशा ये लेके चलते थे कि भाई क्रेडिट मिल जाना है तो खर्चा नहीं है, तो हम लोग <clears throat> चलते हैं कि इंस्टीट्यूट ने क्या नोट दिया। GST paid under composition scheme would be included under the cost of material as it is not eligible for ITC. देखो आपको इतनी नॉलेज होनी चाहिए ये GST paid under composition scheme का ये क्या मतलब ले रहे हैं। ये मतलब ये ले रहे हैं कि you are a composition dealer, तो अब आपने परचेजेस की, ऑब्वियस है परचेज के ऊपर ही जीएसटी था ताही उसके साथ लिंक किया। और आपको अच्छी तरह याद होगा कि जड़ा कॉम्पोजिशन डीलर होता है उसको आईटीसी तो मिलता नहीं है। जो भी ਉਹਦੀ परचेज होती है, जो किसी रजिस्टर्ड डीलर से गुड्स खरीदता है तो वो उसे इनवॉइस इशू कर देते हैं जिसके अंदर टैक्स भी दिख रहा होता है, but he is not eligible for credit. तो अकॉर्डिंगली जो नॉर्मल था वही ट्रीटमेंट इंस्टीट्यूट ने किया। जीएसटी को कॉस्ट मानना है, क्योंकि हम मॉड्यूल में इतनी बार पढ़ते हैं कि जे जीएसटी का क्रेडिट मिल जाएगा, जे जीएसटी का क्रेडिट मिल रहा है, आईटीसी मिल रहा है, तो वो कॉस्ट नहीं है। अगर उधर आईटीसी नहीं मिल रहा then it is a cost. हाँ, यहाँ जरूर ये जरूर है कि wording could have been better, जिस तरह वो ये कह देता यहाँ कॉम्पोजिशन स्कीम लिखने के बजाय ना, जैसे यहाँ लिखता GST paid on purchase और रॉ मटेरियल, फिर ब्रैकेट में लिख देता Impact Limited is a composition dealer. समझ रहे हैं ना? अब कई लोग इसमें ये कंफ्यूज हो रहे हैं, यार ये कोई वो वाला कॉम्पोजिशन वाला टैक्स तो नहीं जो वो अपनी क्वार्टरली सेल्स पे जमा करवाते हैं, एक जो लो परसेंटेज ऑफ टैक्स आपको जमा कराना होता है, याद है, उस तरीके से भी जा सकता बंदे के दिमाग में। पर जिस तरह इसका लिंक बनाया गया है परचेज ऑफ रॉ मटेरियल के साथ ही उसे जोड़ा गया, तो ऑब्वियस है कि इंस्टीट्यूट दिखाना तो यही चाहता था कि ये रॉ मटेरियल पे जीएसटी दिया हुआ है और आप कॉम्पोजिशन डीलर हैं, आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, आपको क्रेडिट नहीं मिलेगा, क्योंकि जब आप कॉम्पोजिशन डीलर से खरीद के लाएँ, खरीद के लाएँ, वो तो आपको जीएसटी अलग से लगा ही नहीं सकता होता। इतनी नॉलेज तो जीएसटी के आप सबको ही है। Then there is a freight inward trade discount adjustment, ठीक है, ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक की एडजस्टमेंट थोड़ा बाद में हुई है, कोई चक्कर नहीं है। Wages paid to factory worker, contribution towards production bonus, ये सारा डायरेक्ट लेबर का ही पार्ट है। अब डायरेक्ट एक्सपेंसेस हमेशा काफ़ी इंटरेस्टिंग होते हैं, इसलिए मैं हमेशा आपको कहता हूँ पहले मॉड्यूल में से पढ़ लें। Fee for technical assistance, power और जॉब वर्कर के जो चार्जेस हैं वो तो डायरेक्ट में आने ही थे। फिर स्टोर्स एंड स्पेयर चला गया जी आपका <clears throat> फैक्ट्री ओवरहेड में डेप्शन ठीक है, यहाँ तक सब नॉर्मल पॉइंट है, आप इनको हर हालत में फैक्ट्री ओवरहेड में रखने वाले थे। जहाँ कुछ अच्छा होगा कि कॉस्ट शीट जैसे में वहीं रुके जहाँ कुछ वैल्यू एडिशन हो। अब फैक्ट्री कॉस्ट के बाद क्वालिटी कंट्रोल कॉस्ट आ जाती है, आर एन डी आ जाती है, फिर एडमिन रिलेटेड विद प्रोडक्शन आ जाता है। ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल होता है कई बार साइलेंट केस में, पर ये साइलेंट नहीं है, तो भरपूर केस है जी, पॉइंट ही बड़े हैं। इसमें एक जगह लिखा है expenses paid for administration of factory work, तो जो फैक्ट्री के साथ जुड़ा है वो प्रोडक्टिव माना जाएगा। फिर प्रोडक्शन मैनेजर की सैलरी तो ऑब्वियस है, प्रोडक्टिव एडमिन ही है। फिर उसके बाद स्क्रैप एडजस्टमेंट है, फिर प्राइमरी पैकिंग जोड़ी गई है, फिर opening closing F G adjust करके आप सी ओ जी एस तक पहुंच पाते हैं बेटा। देन आपके एडमिन ओवरहेड शुरू हो जाते हैं जनरल कैटेगरी वाले, office building, vehicles, finance account, auditor, directors, ये सब लोग। देन उसके बाद जी आपका <clears throat> रीडिस्ट्रीब्यूशन वाला जो खर्चा है, ये सेलिंग ओवरहेड्स और डिस्ट्रीब्यूशन वाला आ रहा है। यहाँ मैं उस सेलिंग ओवरहेड में ये जरूर दिखाना चाहूँगा, maintenance of website for online sale, ये वाला, ठीक है। फिर जी इंटरेस्ट एंड फाइनेंस चार्जेस भी, जिसे इंस्टीट्यूट खुद कहता है जी सेपरेट हेडिंग में दिखा दो, सेपरेट हेडिंग में दिखा के आप यहाँ ऐड कर देंगे। अगला जड़ा सवाल है, रेपिटेशन ही रहेगा बेटा, वो भी ये आपका सी एल ए वगैरह के चैप्टर से सवाल है, जिसमें वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में होती है, फिर वो कंप्लीट हो जाती है तो उसे सी एल ए लेजर से हम रिमूव करते होते हैं, वो वाला पॉइंट है। इसके अंदर कोई ज़्यादा खास नहीं है, बट एक ओवरव्यू ले लेते हैं, सही रहेगा। X Y Z limited maintains a non integrated accounting, non integrated for the purpose of management information. ध्यान रखें नॉन इंटेग्रल मतलब कॉस्ट अलग, फाइनेंस अलग। इंटेग्रल क्या होता है, दोनों ने इकट्ठे रिकॉर्ड रखे हैं, और जब अलग-अलग होता है तो ये सी एल ए का पंगा होता है। ओपनिंग बैलेंसेस में आपको stores, then W I P, then F G और बिल्डिंग ये सब दिख रहे हैं। इनका टोटल 162 के बराबर होगा, चेक करना कर लें। 24 6 129 प्लस 3, तो ये डेबिट्स हैं ये वाले यहाँ तक, और 162 क्रेडिट है। ड्यूरिंग द ईयर जो जो हुआ वो आपके सामने है। परचेज मटेरियल, तो म-, मटेरियल का जो आप खाता खोलेंगे S L C to C L A, ये एंट्री 12,000 की आ जाएगी। इश्यू टू प्रोडक्शन की एंट्री होगी W I P to S L C, issue to general maintenance factory overhead to S L C, और जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के लिए इशू हुआ sir building construction to S L C. Gross wage payment की एंट्री रहेगी wage control to C L A 45। अब इसमें इनडायरेक्ट जो है वो वेज कंट्रोल से जाएंगी फैक्ट्री ओवरहेड की तरफ, factory overhead to wage control. जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन की है वो बिल्डिंग टू वेज कंट्रोल, और बाकी जो बचेंगी वो डायरेक्ट मानी जाएंगी, वो डब्ल्यू आई पी की तरफ चली जाएंगी। अब कह रहा है factory overhead actual amount incurred excluding the item shown above. Class में भी ये पॉइंट हमेशा डिस्कस कराया गया कि ऊपर भी कुछ चीज़ें हैं जो ओवरहेड की तरफ गई हैं, जैसे ये, जैसे ये। ये कह रहा है कि भाई ये उसके अलावा है।
अगर ये including the item shown above कहता तो हमें फैक्ट्री ओवरहेड इनकर्ड की जो एंट्री करनी थी, क्या एंट्री करनी थी? Factory overhead to CL. Yes, उसमें सर फिर 48 से थोड़ा ना होता अगर इंक्लूडिंग लिखा होता, हमें तो ऊपर वाले पहले माइनस करने पड़ जाते। बाय डिफॉल्ट एक्सक्लूडिंग ही मानते हैं इसको। और ये कह रहा है इतना अमाउंट अब्जॉर्ब हो गया बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में, तो यदि एंट्री हो जाएगी building construction to factory overhead. Under absorbed रह गया, बाय डिफॉल्ट आप पी एंड एल में ले जा सकते हैं। रॉयल्टी पेड डायरेक्ट एक्सपेंस माने W I P to C L A, selling distribution. फिर इसमें at the end of the year stock of raw material and W I P कितने हैं वो बता रखे हैं। फिर बताया है कि जो लॉस अराइज होता है रॉ मटेरियल में उसे फैक्ट्री ओवरहेड मान लो, और बिल्डिंग जड़ी कंस्ट्रक्शन में थी वो कंप्लीट हो गई है। ग्रॉस मार्जिन जो है वो 20% ऑन सेल्स है। ये सारा बताया हुआ है। तो सेल्स की फिगर के हेल्प से, अगर सेल्स की फिगर दे रखी है बिल्कुल जी, आप अपने सी ओ जी एस तक पहुँच सकते हैं। अब मैं मेन मेन जो ट्रीटमेंट्स है ना वो आपको इसमें से शो करने की कोशिश करूँगा। पहले तो सर देखो जो, जो चीज़ कम होती है दैट इज़ योर ये बिल्डिंग वाला अकाउंट, ये कम बनता है ना, हर क्वेश्चन में तो होता नहीं। रॉयल्टी का तो देखो पेमेंट किया और डब्ल्यू आई पी में डाल दिया, तो सिंपल है, डायरेक्ट माना है। बिल्डिंग वाला अकाउंट ले आओ सर, कहाँ पे बिल्डिंग, ये देखो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में ओपनिंग, फिर उसके बाद बेटा यहाँ से स्टोर्स आए, जो बिल्डिंग के लिए मटेरियल यूज हुआ, वेजेस यूज हुई, ओवरहेड अब्जॉर्ब हुए। अब उसने बोल दिया था कि building under construction is complete now. अब अगर एक बंदा जिसने क्वेश्चन नहीं किया हो उसकी बात करते हैं, वो सोचेगा जी कंप्लीट हो गई है तो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन अकाउंट के बजाय मैं इसे बाय बिल्डिंग लिख देता हूँ, बिल्डिंग अकाउंट में चली जाएगी, तो बाद में उसे क्लोजिंग ट्रायल में दिखाएगा, ट्रायल टैली भी हो जाएगा, समझ रहे हैं कि नहीं? पर सर नो, सी एल ए के लेजर में बिल्डिंग जैसा एसेट अगर कंस्ट्रक्शन में है या डब्ल्यू आई पी मोड में है तो तो हो सकता है, but once it is complete तो, तो ये नॉर्मल ट्रायल में ही दिखेगा। इसको यहाँ से रिमूव करना है, तो एंट्री क्या की हमने, बाय सी एल ए, इसका इम्पैक्ट यहाँ पे भी दिखेगा आपको, सी एल ए जड़ा है ਉਹਦਾ क्रेडिट बैलेंस रिड्यूस हो जाएगा इतने ही अमाउंट से। मतलब साफ है, अगर आप वो एंट्री नहीं करते तो सी एल ए में क्रेडिट भी ज़्यादा आएगा, उतने की आप बिल्डिंग दिखा दोगे तो आपको नहीं लगेगा आपने कोई गलती की, आपको लगेगा आपका टैली हो रहा है, पर माना वो गलत जाएगा। देन आप देख सकते हैं जी स्टोर्स वगैरह में भी कुछ लॉस बैलेंस फिगर में आया, वो उसने कहा था कि ये फैक्ट्री ओवरहेड में जाएगा। वेज कंट्रोल में जो बैलेंस फिगर है वो डायरेक्ट वेजेस है। मैं क्या मैं अच्छे अच्छे पॉइंट आपके सामने रख दूं, प्रैक्टिस के लिए आप पूरा क्वेश्चन अपनी कॉपी पे करके देख सकते हैं। Then we move towards the factory overhead account, और उसमें हम देख रहे हैं कि बिल्डिंग में जाने के बाद, डब्ल्यू आई पी में जाने के बाद जो बच रहा है, अंडर अब्जॉर्ब जो दिया हुआ है, सॉरी दिया हुआ है इसमें, तो वो आपने पी एंड एल में डाल दिया।
डन है। बट इस चैप्टर की एक खास बात है, वो आपको अच्छी तरह याद ही है कि जे क्वेश्चन आपने लिख के प्रैक्टिस नहीं किए हुए तो आपका बहुत बहुत टाइम वेस्ट करा सकते हैं। बहुत लंबा टाइम लग जाता है ट्रायल टैली होने में। ये तो मैं बेस्ट बच्चों को कहता हूँ कि प्रैक्टिस लिख के करो, क्वेश्चन पूरा बनाओ, स्टॉप वॉच रखो साथ में, देखो दस बारह मिनट में आपका बन रहा, पंद्रह बीस मिनट में बन रहा, या पच्चीस तीस मिनट लग रहे हैं। देखो क्वेश्चन ये टेन मार्क्स है, अगर ये आ गया, ये नो डाउट है, ये टेन मार्क्स क्वेश्चन था। टेन मार्क्स का इंटू वन पॉइंट एट करें तो हमारे पास तकरीबन अठारह बीस मिनट का टाइम होता है उसको करने में, और अगर फ्लो अच्छा तो पंद्रह मिनट में क्वेश्चन डालना है, क्योंकि स्पीड मैटर करती है बेटा, पेपर लीव नहीं करके आना हमने, ठीक है जी। थोड़ा ये ग्रॉस मार्जिन वाला पॉइंट भी बता देते हैं सर, क्योंकि ये रह गया बोलना। अ, यार ये देखो जो आपका सेल्स है ना, उसमें सी ओ जी एस निकाला होगा इसने यहाँ से, एक लाख पैंतीस हज़ार की ना सेल थी, ट्वेंटी परसेंट ग्रॉस मार्जिन है, ट्वेंटी परसेंट इसमें से हटा दो, ये आ जाता, इससे ये एंट्री हुई है, तब ये बैलेंस लगेगा। Cost of goods sold to F G की एंट्री हुई हुई है, देन ओदे बेस पे फिर सेलिंग डिस्ट्रीब्यूशन आता है, वो भी कॉस्ट ऑफ सेल अकाउंट में डाल दिया जाएगा, पता ही है आपको। तो इस तरीके से ये कुछ चीज़ें हैं जो काफ़ी बार हुई हुई हैं। बैच कॉस्टिंग पे आया जी seventh question. Rural Limited is committed to supply 96,800 bearings per annum to Racing Limited on a steady basis. तो सर बैच कॉस्टिंग में ऑप्टिमम रन साइज ढूंढना होता है। जब हमें पता होता है कि पूरे साल में इतनी सप्लाई हमने किसी को करनी है, तो मिनिमम ये प्रोडक्शन तो हमें करनी ही करनी है, पर ना ही उस बंदे ने एकदम से कहना है कि ये सारी सप्लाई कर दो, और ना ही हमें ऐसी कोई ज़रूरत पड़ी है कि सारा अभी बना के बैठ जाएं। हम एक स्टैंडर्ड बैच साइज फॉलो करेंगे ना, वो ढूंढना हमने। कहता है it is estimated cost is twenty five paisa, it cost twenty five paisa as inventory carrying cost per bearing per month. Per month है बेटा, एनुअलाइज कर लेना, पर बेरिंग पर एनम चाहिए, तीन रुपये हो जाएगा। Setup cost per run of the bearing manufacture is five eighty eight. कहता बेटा ये तो ऑप्टिमम रन साइज बता दो। कई नालायक पार्टियां इसे ई ओ क्यू समझ के ही कर लेती हैं। नहीं बेटा ये ई ओ क्यू नहीं है, है उसके जैसा ही, डेरिवेशन भी उसके जैसी ही है, पर थोड़ा फॉर्मूले में टर्मिनोलॉजी अलग लिखें। इंस्टीट्यूट ने भी ठीक ठीक ही लिखा। देखो लिखने को तो आप टू ए एस सी भी लिख सकते हैं। ए आपकी एनुअल प्रोडक्शन होगी, एस आपका होगा setup cost per production run, C आपकी होगी carrying cost per unit per annum. जैसे पूरे साल भर में 96,800 यूनिट्स प्रोड्यूस करने हैं, ये बात तो क्लियर है, पर किसी के पास इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होता, ना इतनी जगह होती है, ना इतने फंड्स होते हैं कि वो इकट्ठे ही ये प्रोडक्शन कर ले, और ना ही आपके बायर ने ये अलाउ करना है कि आप इकट्ठे ही फेंक जाओ वहाँ।
तो अब आपको ना एक बैच डिसाइड करना है कि आप पहली बार में पाँच हज़ार बनाओगे या दस हज़ार बनाओगे या छः हज़ार बनाओगे या इस पूरे को ट्वेल्व इंस्टॉलमेंट्स में बनाओगे। उसमें ये हेल्प करता है आपको इकोनॉम EBQ economic batch size. जैसे हर बार ऑर्डर करने से ऑर्डरिंग कॉस्ट इनकर होती थी, हर बार प्रोडक्शन रन स्टार्ट करने पे सेटअप कॉस्ट इनकर होती है। सर सेटअप कॉस्ट क्या होती है? सर जब हज़ार यूनिट की प्रोडक्शन स्टार्ट करनी होती है तो हमें मशीनरी को, इक्विपमेंट को, अपनी प्रोडक्शन टीम को उसके लिए रेडी करना पड़ता है। कई तरह के चेक पॉइंट्स होते हैं, उनसे गुजरना पड़ता है कि ये चीज़ मेरी सही है, ये चीज़ सही है। मशीन्स को पर्टिकुलर टेम्परेचर पे लाना पड़ता है, उनकी ऑयल ग्रीजिंग ये सब करनी पड़ती है, ताकि मैंने हज़ार यूनिट जो बनाने हैं उसके दौरान किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए। और कई बार कुछ डाइज, मोल्ड्स वगैरह मशीन में चेंज होने होते हैं, तब वो इस शेप में काम करेंगी जो आप चाहते हो। तो this has to be done every time, और इस पर एक खर्चा हो जाता है तैयार करने में, जिसे हम सेटअप कॉस्ट कहते हैं। क्लास में मैं अपने सेटअप का भी एग्जांपल देता था, कैमरा, माइक, लाइट, ये सारा कुछ चेक करके फिर चाहे आपने एक क्लास रिकॉर्ड करनी है चाहे तीन चार इकट्ठी करनी है, बट आपको सेटअप तो एक बार करना पड़ेगा ना अपना रिकॉर्डिंग इक्विपमेंट को। तो this setup cost will be incurred every time whenever you start the fresh production. तो अगर आपके अंदर लालच आ जाए सेटअप कॉस्ट को बचाने का, तो आप ज़्यादा ज़्यादा बनाओगे कि यार अब शुरू किया है बीस पच्चीस हज़ार बना ही देते हैं, बेटा नुकसान फिर बीस पच्चीस हज़ार को रखने में कैरिंग कॉस्ट बहुत ज़्यादा है। तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे ओसी और सीसी था ना, इनवर्सली रिलेटेड, इसलिए फॉर्मूला वो भी चल जाता है, तुक्के लगाते लोग, पर ये बर्दाश्त पेपर में नहीं होगा। तो 6160 बेरिंग्स आपने एक बार में बनाने हैं, ये ध्यान रखें। कहता अगर हमारी पॉलिसी ये है कि हम 8800 बेरिंग्स पर रन बनाते हैं, तो कितनी एक्स्ट्रा कॉस्ट कंपनी की इनकर हो रही है as compare to the optimum run suggested in a part above. Sir देखिए, आपने ऑप्टिमम सजेस्ट किया है 6160, अब ये बना के बैठे हैं जी 8800, तो सर बिल्कुल वही बात होगी ना, जैसे आप ऑर्डरिंग और कैरिंग कॉस्ट का टोटल निकाल देते थे दोनों के अकॉर्डिंग, और ईओक्यू वाला ही मिनिमम होता है, दूसरा कोई भी हो उससे ज़्यादा होगा, याद है, सेम यहाँ होने वाला। तो इसको देखते चलें, यहाँ ऑर्डरिंग की बजाय हम वर्ड यूज करेंगे setup and total carrying cost. अगर हम ऑप्टिमम रन साइज फॉलो करते हैं 6160 जो आया था, तो ये कह रहा है जी इतना खर्चा होगा, बाकी कह रहा है नंबर ऑफ सेटअप 15.71 है, अगर आप उसे 16 मान लेते हैं, सर मैं तो ये वाले में ही हूँ कि जो कैलकुलेटर पे आ रहा है वही ठीक है। अब इंस्टीट्यूट को पता हमारे जैसे भी हैं, इसलिए वो 16, दूसरा जो व्यू है वो बाद में लिख रहा है। Carrying cost half into quantity per batch into carrying cost per annum, ये एवरेज क्वांटिटी होगी हाफ करने से, ये कैरिंग कॉस्ट और सेटअप कॉस्ट बराबर आ गई ई बी क्यू पे, दोनों आंसर दिए हुए हैं, बैचेस राउंड ऑफ किए तो आंसर थोड़ा अलग रहेगा। अब अगर जब बात ही नहीं मानते, आप कह रहे हो यार मैं तो 8800 बनाऊंगा, तो आपकी सेटअप कॉस्ट अलग, कैरिंग कॉस्ट भी अलग, टोटल ज़्यादा। हम इसको बेस मानेंगे, ये वाले को one nine one eight four eight zero जो नाइन टू फोर जीरो से आ रहा है इंटू टू करके, इसके मुकाबले खर्चा यहाँ पहुँच गया, तो इतना एक्स्ट्रा कॉस्ट इनकर हो रहा है अगर ऑप्टिमम रन फॉलो नहीं होता। ठीक है भाई, तो ये चर्चा अभी तक इतनी रखेंगे। ये सात क्वेश्चन हमने देख लिए हैं बेटा इस वक्त, पार्ट वन आप मान लें इसे, बस एक ही पार्ट और बनेगा क्योंकि आगे कोई क्वेश्चन इतने भी औखे नहीं है। स्टैंडर्ड वाले में शायद थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट ज़्यादा ही लेंथी वीडियो ना बन जाए इसके लिए इस, इस इतने पे ही रख रहे हैं इसे। हाँ, अगले पार्ट में तकरीबन हम इसे कवर कर लेंगे। ये साथ के साथ क्वेश्चन आप अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए एक बार सॉल्व करके देख सकते हैं। अगर किसी भी तरह का कोई डाउट हो व्हाट्सएप करके भी पूछा जा सकता, कोई दिक्कत वाली बात उसमें नहीं है, वो फैसिलिटी सबके लिए अवेलेबल है। ओके जी बेटा।